हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों हम फिर से लेके आए हैं इतिहास के पंद्रह बेस्ट क्वेश्चन, इतिहास सामान्य ज्ञान। और आज के ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक एक क्वेश्चन मतलब ऐसा है जो लगभग लगभग एग्जाम में आया हुआ है और इनकी पूरी पूरी आने की उम्मीद रहती है। तो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आप लोगों से एक गुजारिश है, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, तीन सौ इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई है? तो बौद्ध ग्रंथ के जो पिटक हैं, जैसे सुत्त पिटक है, विनय पिटक है, अभिधम्म पिटक है, जिनकी आनंद ने, उपाली ने और मोगलीपुत्त ने रचना की है, तो वो किस भाषा में रचना की है? तो वो जो भाषा है वो दोस्तों क्या है, ऑप्शन है पाली भाषा में। बौद्ध ग्रंथ आपको ज़्यादातर आपके किस में मिलेंगे, पाली भाषा में मिलेंगे। लेकिन जो महायान शाखा के ग्रंथ हैं वो आपके संस्कृत में भी मिल जाएंगे, लेकिन जो बेसिक आपके जो मूल ग्रंथ हैं वो आपके पाली भाषा में मिलते हैं। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? बताइए। इसका सीधा सीधा पूछने का ये मतलब है, ऐसा कौन सा शासक था जो नेपाल में बौद्ध धर्म का <clears throat> बौद्ध धर्म को मतलब फैलाने के लिए या बौद्ध धर्म के लिए गया था, इस तरह से इसका मतलब होता है। तो इसका ऑप्शन समुद्रगुप्त, बी आपका हर्षवर्धन, सी आपका चंद्रगुप्त और डी आपका क्या है, अशोक। तो इसमें से आप देखिए एक ही ऐसा राजा है जो बौद्ध धर्म को मानता था। कौन? हालांकि हर्षवर्धन भी बौद्ध धर्म को मानते थे, लेकिन बाद में ये क्या होते हैं, अपने हिंदू धर्म यानी ब्राह्मण धर्म को मानने लग जाते हैं, वैदिक धर्म को मानने लग जाते हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, अशोक होगा, क्योंकि अशोक ही एक ऐसा राजा था, क्योंकि ये बाद, बाद में इसने यात्राएं भी की थी, बौद्ध यात्राएं की थी, तो बौद्ध वो नेपाल और लुम्बिनी में भी गया था, नेपाल में भी गया था। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, ऑप्शन डी है, यानी कि अशोक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है, सांची क्यों विख्यात है? बताना है आप लोगों को कि सांची क्यों फेमस है, क्यों प्रसिद्ध है, क्यों। ऑप्शन ए सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, गुहा चित्रकारी है, अशोक के शिलालेख हैं। तो सांची जो, हालांकि अशोक के शिलालेख तो बहुत जगह पे आपको मिल जाएंगे, लेकिन सांची जो प्रसिद्ध है वो अपने बौद्ध स्तूप के लिए प्रसिद्ध है। क्या सबसे बड़ा जो बौद्ध स्तूप है वो आपका कहाँ पे है, सांची में है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? बताइए।
बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? अगर आप लोगों ने मेरी history की क्लास देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि पहली महिला कौन सी है। अगर नहीं देखी है तो जाइए, history की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे आप सारी क्लासें देख सकते हैं। अभी मतलब आठ दस क्लासें हुई हैं, बाकी अभी मैं कर रहा हूँ उनको डिज़ाइन, तो जैसे जैसे वो आएंगी तैसे तैसे आपको मिलती रहेंगी। तो इसका जो सही ऑप्शन है क्या है, इसमें जो इनकी पहली महिला है वो इनकी मौसी थी महाप्रजापति गौतमी, और दूसरी पूछे तो आम्रपाली इसमें जुड़ी थी। तो सही ऑप्शन क्या है, सी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, <clears throat> जातक किसका ग्रंथ है? तो जातक किसका ग्रंथ है? जातक जो है आपका, ये आपका बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। जातक कथाओं में बौद्ध धर्म की जानकारी मिलती है। बौद्ध के पूर्व जन्म की कहानियाँ दी गई हैं, मतलब जब बौद्ध का जन्म भी नहीं हुआ था उससे पहले उनके पूर्व जन्म की कामना, मतलब कामना नहीं, मतलब उनकी बातें हो रही थी कि पहले एक बौद्ध थे। तो <clears throat> इसका सही ऑप्शन क्या है, सी है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। बताना है कि बुद्ध ने जब गृह त्याग किया था, जब घर छोड़ा था और ज्ञान प्राप्ति की खोज में निकले थे, तब उनका जो प्रतीक बना था वो क्या था? वो एक घोड़े के साथ में निकले थे, मतलब उनका सारथी भी था लेकिन घोड़े के साथ में वो निकले थे। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, घोड़ा इसका क्या होगा, प्रतीक होगा गृह त्याग का। और इस घटना को बोला जाता था दोस्तों, क्या बोला गया था, महाभिनिष्क्रमण इसको बोला गया था। क्या बोला गया था, महाभिनिष्क्रमण इसको बोला गया था। तो सही ऑप्शन आपका क्या है, सही ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन ए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, महावीर का मूल नाम क्या था? महावीर, अब महावीर के बारे में बताना है आप लोगों को। महावीर जो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर भी हुए हैं, तो उनके बारे में बताना है उनका मूल नाम क्या था। वर्धमान था, सिद्धार्थ था या फिर गौतम? देखो सिद्धार्थ तो महा महात्मा बुद्ध का नाम था और गौतम तो उनको कहते ही हैं गौतम बुद्ध। तो इसमें एक ही ऑप्शन बचता है, ऑप्शन ए, यानी कि वर्धमान महावीर के बचपन का नाम था, यानी कि मूल नाम था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? या क्वेश्चन यूँ भी आ सकता है कि किसे एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है या किसे एशिया लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। ऐसा कुछ भी आए तो आपका एक ही जवाब होगा और वो जवाब आपका क्या होगा, गौतम बुद्ध होंगे, महात्मा बुद्ध होंगे। तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जैन परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थंकर थे? अभी बताया ये चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे, तो ये कौन से थे? ऑप्शन डी चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे। जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए हैं जो कि जैन धर्म की परंपरा के अनुसार माने जाते हैं। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु क्या है? मतलब हर एक धर्म का कोई ना कोई एक कॉन्सेप्ट होता है, कोई ना कोई एक बहुत बेसिक बात होती है। तो इसमें जो बेसिक बात थी वो क्या थी? क्या वो कर्म पर आधारित थे, क्या वो विराग को मानते थे, या फिर वो अहिंसा को, या फिर निष्ठा। तो जो जैन धर्म था ये सबसे ज़्यादा अहिंसावादी आपका क्या था, धर्म था। इसमें इतनी अहिंसावादी थी कि ये लोग कहते थे कृषि वगैरह ये सब छोड़ दो, क्योंकि कृषि करते हो तो तमाम कीड़े मर जाते हैं। इनका मतलब था किसी जीव की किसी भी तरह से कोई हत्या नहीं होनी चाहिए। तो इनका बेसिक बिंदु बिंदु क्या था, अहिंसा था। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जियो और जीने दो किसने कहा था? बताइए किसने कहा होगा। अभी अगर आपने पिछला आंसर देखा है और वहाँ पे मैंने जो बताया है उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आंसर इसको टिक कर पाएंगे। जियो और जीनो दे का मतलब क्या है, किसी को ना मारो ना, मतलब एक तरीके से क्या अपने आप भी जियो और खुद दूसरों को भी जीने दो। तो ये महावीर स्वामी ने कहा था, क्योंकि ये बहुत अहिंसावादी थे, बहुत ज़्यादा अहिंसावादी थे। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? तो ऐसा बताइए कौन हो सकता है जो बुद्ध के जीवन काल में ही संघ का प्रमुख होना चाहता था। मतलब उस समय बुद्ध भी मौजूद थे और कह, ये कह रहे थे कि मैं इस संघ का प्रमुख बनूंगा, जो बौद्ध धर्म के संघ हुआ करते तो ये प्रमुख बनना चाहता था। तो इसका एक ही ऑप्शन है, क्या है, वो है देवदत्त। और देवदत्त इनका चचेरा भाई ही था। और ये आनंद उपाली महा जो आपके कश्यप हैं, ये आपके क्या हैं, जो सुत्त पिटक विनय पिटक इनके रचनाकार हैं। तो ऑप्शन आपका क्या है, ए बिल्कुल सही जवाब है। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम, वैशाली, मगध, पाटलिपुत्र। तो इनका जो जन्म हुआ था वो कुंडग्राम में हुआ था। और ये कुंडग्राम कहाँ है? वैशाली में पड़ता है। अगर कुंडग्राम ना दिया हो तो आप ऑप्शन को वैशाली भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर कुंडग्राम दिया है तो सिर्फ आप कुंडग्राम को चूज करेंगे। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? अगर कोई भी व्यक्ति अपने आप को जान लेता है, पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लेता है, तो उसको क्या कहते हैं? जिन कहते हैं, निर्वाण कहते हैं, कैवल्य कहते हैं या रत्न कहते हैं। तो जैन धर्म में जो पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लेता है उसको कैवल्य कहा जाता है। क्या बोला जाता है? कैवल्य। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? सी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्या है? निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी? तो ये आपकी कहाँ की गई थी? नालंदा, बोधगया, राजगृह, गया। तो ये आपकी कहाँ हुई थी? इसमें एक ही ऑप्शन है जहाँ पे संगीतियाँ हुई थी, वो आपका क्या है? राजगृह है। हालांकि चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, एक आपकी राजगृह में हुई थी, एक आपकी पाटलिपुत्र में हुई थी।
और एक आपकी वैशाली में भी हुई थी, एक आपकी कुंडलवन में भी हुई थी। तो ये चार जगह हुई थी। तो इसका सही ऑप्शन क्या है आपका? सी है, सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। तो कैसे लगे हैं आप लोगों को ये क्वेश्चन? अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके और आप लोग वीडियो देख सकें, आप अपने ज्ञान में वृद्धि कर सकें, आप अपने नॉलेज में वृद्धि कर सकें, आप एक बेहतर तैयारी कर सकें। तो फिर मिलते हैं इसी मकसद के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।